नमस्कार दोस्तों, फिर से स्वागत है एक नई वीडियो में। दोस्तों, अगर आपका ICICI बैंक में अगर आपका बैंक अकाउंट है और आप imobile pay एप्लीकेशन में अपना मोबाइल बैंकिंग को एक्टिवेट करना चाहते हैं तो कैसे करेंगे, आज की वीडियो के अंदर मैं आपको बताने वाला हूं। अगर आपके पास में एटीएम कार्ड है तो उससे आप उस imobile pay एप्लीकेशन में अपना registration कर सकते हैं और अपने आईसीआई बैंक को ऑनलाइन ही सारा मैनेज कर सकते हैं, जैसे कि एफडी बनाना, आरडी अकाउंट बनाना, एफडी को क्या समय से पहले आपको ब्रेक करना है तो भी आप उसको एफडी को तोड़ के पैसा निकाल सकते हैं, किसी को पेमेंट करना है तो आप कर सकते हैं। मोबाइल रिचार्ज, बहुत सारे काम है, जैसे लोन के लिए लोन लेना है तो ऑनलाइन वो कर सकते हैं, अप्रूवल लेना है, सारी चीज़। अपना डेबिट कार्ड है उसको आप ब्लॉक भी कर सकते हैं, अगर गुम जाता है तो उसको उसकी लिमिट बढ़ा घटा सकते हैं। यानी जो आपका जो बैंक अकाउंट है पूरी तरीके से आप यदि आई मोबाइल फ़ोन imobile pay को एक्टिवेट कर लेते हैं तो उससे सब कुछ आप मैनेज कर सकते हैं। तो इस वीडियो के अंदर बताने वाला हूं कि कैसे आप इसमें registration और एक्टिवेशन करेंगे। तो चलिए दोस्तों, आज का वीडियो शुरू करते हैं। उसके बाद में आपको imobile pay एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है। यहाँ पर आपको ऑप्शन मिल जाएगा लेट्स गेट स्टार्टेड, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। उसके बाद में यहाँ पर इंडियन रजिस्टेंस, इसके ऊपर आपको क्लिक कर लेना है। फिर आपको कंटिन्यू पर क्लिक कर लेना है। उसके बाद में यहाँ पर आपको एसएमएस वेरिफिकेशन के लिए बोलेगा तो यहाँ पर आपको कंटिन्यू पर क्लिक कर लेना है। यहाँ पर आपका कौन सा सिम जो आपने बैंक में दिया है उसी सिम को आपको सेलेक्ट करना है। उसके बाद कंटिन्यू पर क्लिक कर लेना है। उसके बाद में यहाँ से आपका जो मोबाइल नंबर है वो वेरिफिकेशन होगा। तो यहाँ पर आपका जो मोबाइल नंबर है वो वेरिफिकेशन हो गया। और यहाँ पर चूज पिन your choice और कंफर्म पिन, यहाँ पर आपको चार डिजिट का पिन बनाना है जो आप imobile pay को जब भी एप्लीकेशन को ओपन करोगे उसके बाद ही ये एप्लीकेशन आपको एक्सेस देगी। तो यहाँ पर आपको पिन डाल देना है। जैसे ही आप पिन डालेंगे और इस प्रकार का इंटरफेस आपके सामने आ जाएगा। और उसके बाद में यहाँ पर डेबिट और नेट बैंकिंग से आप कर सकते हैं। तो चलिए यहाँ से मैं डेबिट कार्ड से करूँगा। उसके बाद में आपको कंटिन्यू पर क्लिक कर लेना है। उसके बाद में यहाँ पर आपका अकाउंट नंबर शो करेगा, ठीक है। उसके बाद में यहाँ पर आपको ग्रिड नंबर डालना है। यहाँ पर आपका एटीएम का जो आगे वाला जो नंबर होता है वो भी यहाँ पर पूछ सकता है, नया अपडेट आ जाता है जिसकी वजह से यहाँ पर पीछे वाला जो नंबर है जैसे ए और जे लिखा हुआ दो दो अंक होगा उसमें, वो आपको यहाँ पर सेलेक्ट करके डाल देना है। और अगर कार्ड नंबर सोलह डिजिट का पूछ रहा है तो वो आपको डाल देना है, ठीक है। तो अपने हिसाब से आप मैनेज कर लीजिए क्योंकि अपडेट हो जाता है तो चेंज भी हो जाता है, ठीक है। यहाँ पर मैंने नंबर सबमिट कर दिया। उसके बाद में यहाँ पर आपको सबमिट पर क्लिक कर लेना है। उसके बाद में आपका वेरिफिकेशन हो जाएगा और यहाँ पर आपका जो अकाउंट का कितना लिमिट है दस हज़ार अभी यहाँ पर दिखा रहा है, ठीक है। तो ये बाद में बढ़ भी जाता है, इसके ऊपर आप क्लिक कर लीजिए।
उसके बाद में यहाँ पर आप फिंगरप्रिंट भी डिवाइस लगा सकते हैं। यहाँ पर मैं फ़िलहाल इसको स्किप कर लेता हूँ। उसके बाद में आपको यहाँ पर क्रिएट यूपीआईडी पर क्लिक करके आप यूपीआईडी बना सकते हैं, लेकिन फिलहाल यहाँ पर मैं स्किप के बटन पर क्लिक करूँगा। उसके बाद में इस प्रकार का इंटरफेस आ जाएगा। फिर यहाँ पर आपको मिलेगा क्रिएट यूपीआईडी, इसके ऊपर आपको क्लिक कर लेना है। फिर आपको यहाँ पर मैनेज का ऑप्शन मिलेगा, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। फिर यहाँ पर मिलेगा माई प्रोफाइल, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। उसके बाद इसके ऊपर क्लिक कर लीजिए। यहाँ पर आपको यूपीआईडी सजेस्ट करेगा। यहाँ पर आप देख सकते हो जो भी आपको यूपीआईडी डालना है वो आप डाल दीजिएगा। तो चलिए ये वाले जो यूपीआईडी मैं डाल देता हूँ, इसके ऊपर फिर क्लिक कर लेना है। यहाँ पर यूपीआईडी शो करेगा, फिर आपको प्रोसेड पर क्लिक कर लेना है। यहाँ पर आईसीआई बैंक ही आपको सेलेक्ट करना है और यहाँ पर आपको अपना अकाउंट नंबर सेलेक्ट कर देना है। यहाँ पर टू मनी और रिसीव मनी, यानी इस यूपीआईडी से अगर आपसे कोई पेमेंट रिसीव करना चाहते हैं, किसी को सेंड करना चाहते हैं, तो दोनों को आपको यहाँ पर सेट कर लेना है। उसके बाद में आपको सबमिट पे क्लिक कर लेना है। तो यहाँ पर आपकी जो यूपीआईडी है वो कंप्लीट क्रिएट हो चुकी है। फिर आपको होम पेज पर क्लिक कर लेना है। उसके बाद में यहाँ पर आप किसी को भी, यहाँ पर आपको मैसेज भी आ जाएगा, ठीक है। और यहाँ पर आप किसी को भी पेमेंट सेंड कर सकते हैं। और यहाँ से मैं इसको बैक कर लेता हूँ यूपीआईडी से। और यहाँ पर आपको बिल पेमेंट कर सकते हैं और यहाँ पर अकाउंट डिपॉजिट कर सकते हैं। जो भी आरडी वगैरह, आरडी अकाउंट बनाना, आपको एफडी बनाना है तो यहाँ से आप इजीली बना सकते हैं। तो यही प्रोसेस आपको करना होता है और उसके बाद में आपका जो imobile pay है वो पूरी तरीके से एक्टिवेट हो जाएगा। बाकी इसके मैं और भी वीडियो बनाऊंगा जिस पे मैं आ, सारा आ, कैसे एफडी बनाते हैं, आरडी बनाते हैं, इसको कैसे आ, ब्रेक करते हैं, सारी चीज़ें इसके आ, कैसे मोबाइल रिचार्ज कर सकते हैं। तो अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कर लो ताकि इसी प्रकार के वीडियो के नोटिफिकेशन हमेशा आपको मिलते रहेगी।